rajkumar rao, श्रद्धा कपूर की फ़िल्म stree 2 ने दूसरे वीकेंड में सबसे अधिक कमाई का नया इतिहास रचने के बाद अब दूसरे सोमवार को भी ज़बरदस्त कमाई की है। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रिलीज़ ये फ़िल्म बारहवें दिन जन्माष्टमी के मौके पर देश में 400 करोड़ क्लब में एंट्री कर चुकी है, जबकि वर्ल्ड वाइड इसने पाँच सौ इकहत्तर करोड़ रुपए से अधिक की कमाई कर ली है। अमर कौशिक के डायरेक्शन में बनी ये हॉरर कॉमेडी एक और जहाँ 600 करोड़ क्लब की दहलीज पर खड़ी है, वही देश में सबसे अधिक कमाई करने वाली टॉप टेन फ़िल्मों की लिस्ट में भी एंट्री करने वाली है। श्रद्धा कपूर और rajkumar rao, पंकज त्रिपाठी, अपार शक्ति खुराना और अभिषेक बनर्जी स्टारर stree 2 के निशाने पर अब रजनीकांत और अक्षय कुमार की टू ज़ीरो है। देश में लाइफ टाइम सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्मों की टॉप टेन लिस्ट में दसवें नंबर पर टू ज़ीरो है, जिसने ट्वेंटी एटीन में 407 करोड़ रुपए के नेट कलेक्शन किया था। stree 2 मंगलवार को बड़ी आसानी से इस फ़िल्म को पछाड़ देगी, जबकि नौवें नंबर 421 करोड़ की कमाई के साथ प्रभास की बाहुबली द बिगिनिंग का नाम है। सैकनल की रिपोर्ट के मुताबिक जन्माष्टमी के मौके पर सोमवार को stree 2 ने देश में 18.50 करोड़ रुपए का नेट कलेक्शन किया है। इस तरह 12 दिनों में फ़िल्म ने देश में 403.05 करोड़ रुपए की कुल कमाई कर ली है। सोमवार को त्यौहार के कारण लोग घर और मोहल्ले में व्यस्त थे, बावजूद इसके सिनेमाघरों में दोपहर और शाम के शोज़ में 36 परसेंट सीटों पर दर्शक नज़र आए। साल 2018 में आई स्त्री की ये सीक्वल फ़िल्म मील का पत्थर साबित हुई है। ये ओपनिंग डे से रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। फ़िल्म का बजट 50 करोड़ रुपया है। इसने ओपनिंग डे पर ही 51.80 करोड़ रुपए की कमाई कर अपना बजट निकाल लिया था। बल्कि 12 दिनों में stree 2 सिर्फ़ भारतीय बॉक्स ऑफ़िस पर अपने बजट से 703 परसेंट से अधिक की कमाई कर चुकी है। Stree 2 world wide collection के मामले में भी धमाकेदार है। इसने 12 दिनों में वर्ल्ड वाइड पाँच करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। दिलचस्प यह है कि विदेशों में भी 100 करोड़ रुपए की ग्रॉस कमाई के करीब पहुँच गई है। 12 दिनों में इसने देश के बाहर विदेशों में 90 करोड़ की कमाई कर ली है। सिनेमाघरों में इस वक्त stree 2 की सुनामी है। फ़िल्म के लिए सबसे अच्छी बात यह है कि ये बिग डेज़ में भी जमकर कमाई कर रही है। बॉक्स ऑफ़िस पर अब अगली बड़ी रिलीज़ 6 सितंबर को कंगना रनौत की emergency है। ऐसे में stree 2 के पास अभी भी 10 दिन खुलकर कमाई करने का मौका है।